नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूं आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। तो सर आज ये जो वीडियो होने वाली है, काफी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि कुछ लोगों ने वीडियो प्लेयर इंस्टॉल किया था अपनी गाड़ी में। जैसे मैंने आपको वीडियो बना के दी थी 4.0.6 वर्जन में कैसे वीडियो प्लेयर इंस्टॉल किया जाता है, ठीक। तो उसको अनइंस्टॉलेशन करने का कि कैसे उसको रिमूव करें, क्योंकि काफी लोगों ने लगाया था और उनको अच्छा नहीं लगा होगा शायद, तो रिमूव करना है एक तो उसकी वीडियो। दूसरा, अगर आपकी गाड़ी में 7.0.5 MD वर्जन अगर आपने इंस्टॉल किया है, उसको रिमूव करने के लिए ये वीडियो आपके लिए है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। एक तो ये चीज, दूसरा मैं बता दूं सर, काफी क्वेरीज मुझे आ रही थी कि जिनके अलग वर्जन है, किसी का 7.0.5 है मतलब ओरिजिनल वाला, किसी का 9 सीरीज का है, किसी का 2 सीरीज का है, किसी का 3 सीरीज का है। तो सर इन वीडियो को मैं नहीं बना सकता क्यों मैं ऑनर हूं गाड़ी का और मेरे पास में जो medianav अवेलेबल है मैं उसी पे ही काम कर सकता हूं। एक तो होगी पहली चीज। दूसरी चीज मैं बता दूं कि काफी लोग जो हैं इस बिजनेस में हैं, तो उनके पास में अलग अलग वर्जन के medianav पड़े हैं, वो टेस्ट भी कर सकते हैं, चालीस पचास हजार रुपया वो कॉस्ट बियर कर सकते हैं उस चीज की, मैं नहीं कर सकता सर। ये सिंपल सी बात है, आपको समझना चाहिए। पर मैं यहाँ पे बता दूं, कुछ वीडियोस इंटरनेट पे फ्री में अवेलेबल हैं, ठीक। उनका मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा। देखो एक तो चैनल है सुजीत पीवी करके सर हैं, हालांकि देखो मैं यहाँ पे बता देता हूँ, किसी ने मेरे को चैनल रिकमेंड करने के लिए नहीं बोला है, ना तो किसी चैनल के ऑनर ने या फिर ना तो मेरे किसी सब्सक्राइबर ने, किसी ने मेरे को बोला नहीं है कि उनका चैनल सर आप बता देना, वहां पे जाके वीडियो मिल रही है। क्योंकि मुझे लगा कि कोई हेल्प करके राजी नहीं है यार किसी की यहाँ पे <laughs> क्योंकि काफी कमेंट्स मेरी वीडियोस में आए थे कि मेरे को 9.1.3 या 9.3 पॉइंट समथिंग इसमें वीडियो प्लेयर चलाना है तो मैं कैसे चलाऊं, तो उसका वीडियो यार काफी लोगों ने चला रखा है, तो आप रिप्लाई कर दीजिए काइंडली उसका, अगर आपको पता है तो। किसी ने रिप्लाई नहीं किया, चलो कोई दिक्कत नहीं है। देखो सर हेल्प करना चाहिए एक दूसरे का, मेरा मानना यह है। तो मैं आपको उन चैनल का नीचे में लिंक दे दूंगा। सुजीत पीवी सर हैं, उन्होंने काफी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाई हैं, उनके सब्सक्राइबर कम हैं, इसका मतलब ये नहीं है उनके पास नॉलेज नहीं है, अच्छी नॉलेज है। medianav पे तो बहुत जबरदस्त पकड़ है उनकी, तो उनकी वीडियोस आप जाके देख सकते हैं। चैनल का लिंक भी दे दूंगा और पर्टिकुलर वीडियोस का ट्राई करूंगा मैं लिंक देने का, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। और दूसरा kwid टेक सोल्यूशन करके हैं, और उन्होंने भी सर ने काफी टाइम, जब मैंने वीडियो डाली थी फ्री वाली, तो हो सकता है मैं बोलूंगा नहीं यहाँ पे, अच्छी बात है सर आपने फ्री में वीडियो डाली, मुझे बहुत अच्छा लगा है और बहुत ही दिल को सुकून मिला कि आपने फ्री वर्जन भी वहां पे लॉन्च किए हैं, फ्री में वीडियोस वहां पे डालना आपने शुरू किया है। पहले एक जो वर्जन था, एक दो मैंने देखे थे, वो शायद पेड वाला था, अब मुझे समझ में नहीं आया वो क्या कहानी है। तो फ्री वाली जो वीडियोस हैं उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सर के चैनल पर जा सकते हैं, kwid टेक सॉल्यूशंस और सुजीत पीवी दोनों के चैनल पर जा सकते हैं, दोनों दोनों बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और सर थैंक यू आपको बहुत तहे दिल से मेरी तरफ से। तो वहां पे आप जाके, अगर आपके अलग वर्जन है, वहां पे जाके आप कलाकारी कर सकते हैं। एक तो होगी पहली चीज।
दूसरी मैं सर बता दूँ कि ये जो रिमूव करने वाली जो वीडियो है, ध्यान से सुनना सर, वीडियो पूरी देख लेना, कमेंट का रिप्लाई हो सकता है मैं ना कर पाऊँ, क्योंकि ऐसी वीडियोस पे बहुत सारे कमेंट आते हैं और रिप्लाई करना मुश्किल हो जाता है और एक ही तरह के कमेंट होते हैं। काइंडली आप नीचे जाके पढ़ भी लिया करो अगर मैंने किसी का रिप्लाई दिया हो तो। यहाँ पे आपको बता दूँ सर, एक ही वीडियो इसको रिमूव करने की अवेलेबल है इंटरनेट पे और वो वीडियो भी पेड है। मैं नहीं चाहता हूं इसको पेड करना, बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं कि मैं आपसे कुछ पैसे लूं या कुछ ऐंठने की सोचूं, बिल्कुल फ्री में आपको वीडियो दे रहा हूं। पर यहाँ पे मेरी हाथ जोड़ के आपसे गुजारिश रहेगी सर, आप काइंडली कृपा करके अगर दस रुपए से लेके सौ रुपया, पांच सौ रुपया, पचास, साठ, जितना भी पैसा, छोटा से छोटा अमाउंट भी अगर आप जाके भारत के वीर वेबसाइट है वहां जाके अगर आप डोनेट कर सकते हैं तो काइंडली डोनेट कीजिए। साइट का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सर। जो हमारे शहीद हो रखे हैं जवान हमारे, ये स्पेशली जो वेबसाइट बनाई गई है अक्षय कुमार सर का इनिशिएटिव था और ये डायरेक्टली पैसा शहीदों की जो फैमिली है उनके अकाउंट में जाता है सर। काइंडली आप जरूर करके, अगर आपको देश के प्रति थोड़ा सा सम्मान, थोड़ी सी सहानुभूति अपने देश के सैनिकों के प्रति है तो काइंडली आप जाके जा, वहां पे डोनेट जरूर कीजिएगा। मुझे ये लगेगा कि इस वीडियो के पैसे मेरे को मिल गए, जो वर्जन ये जो मार्केट में बिक रहा है पांच सौ पांच सौ रुपए का, मुझे वो नहीं चाहिए। मुझे सिर्फ इतना ही चाहिए कि आप वहां पे जाके एक बार डोनेशन कर देंगे। मुझे ये भी नहीं पता करना, मैंने कभी किसी से पूछा भी नहीं है कि भैया आपने डोनेट किया था कि नहीं किया था। वो वीडियो भी फ्री पड़ी है, ये वीडियो भी फ्री ही पड़ी रहेंगी। अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट आप रखिए सर, खुद सेल्फ रिस्पेक्ट रखिए अपने अंदर। आप वहां जाके जरूर डोनेट कीजिए, आपको अच्छा लगेगा, आपको कम से कम ये महसूस होगा कि मैंने कोई चीज मुफ्त में नहीं उठाई, मेरा कोई एहसान आपके ऊपर में नहीं रहेगा और मुझे ये लगेगा कि चलो यार मैंने कम से कम जिंदगी में कुछ अच्छा काम तो किया। तो काइंडली सर आप जरूर कीजिएगा। और अब इंपॉर्टेंट चीज आपको मैं बता देता हूं, आपको दो फाइल यहां पे मिलेंगी सबसे टॉप में, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर में दो फाइलें आपको मिलेंगी। उन दोनों फाइलों का लिंक जो है वो गूगल ड्राइव का है। पहला जो फाइल है वो है रिमूवल की 7.0.5 MD को हटाने की। तो अगर मतलब वो पूरा प्रोसेस मैंने समझाया है वीडियो में, तो पहली फाइल वो हो गई और दूसरी फाइल जो है वो है आपका वीडियो प्लेयर हटाने की। अगर आपको वीडियो प्लेयर हटाना है तो किसी भाई का अगर खाली 7.0.5 MD ही इंस्टॉल है, अगर वीडियो प्लेयर इंस्टॉल नहीं है तो वो भी उस फाइल को यूज कर सकता है अपना वर्जन हटाने के लिए, राइट। तो सर यहां तक बातें हो गई सारी, अब आपको मैं करके दिखाता हूं, ठीक है। तो सर जो मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा अभी सारी चीज आपके सामने करके दिखाऊंगा, ठीक है, क्योंकि इसमें फिर बाद में यार कमेंट्स का रिप्लाई देना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। और माफ कीजिएगा अगर मैं किसी के कमेंट का रिप्लाई ना दूं, क्योंकि थोड़ा मेंटल पीस यार मुझे भी चाहिए, थोड़ा दिमागी शांति जो है ना थोड़ी सी चाहिए मेरे को भी, क्योंकि हर चीज करके दिखाता हूं फिर उसके बाद में भी अगर कमेंट पूछे जाते हैं उसी चीज के लिए दुख लगता है साहब, बहुत दुख लगता है, ठीक। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला काम आपको यही करना है कि अपने नेविगेशन में कुछ भी काम करने से पहले बेहतर रहेगा अगर आप अपनी गाड़ी स्टार्ट कर लें तो।
इससे फ़ायदा ये होने वाला है कि एक तो आप अपना एसी चला सकते हैं, ठीक है, अगर गर्मी है आपके यहाँ तो। दूसरा, आपकी बैटरी डाउन नहीं होने वाली बिल्कुल भी, आपका नेविगेशन इन बिटवीन बंद नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, देखो ये वीडियो का लोगो ऑलरेडी यहाँ पे मेरे पहले आ ही रहा है, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ अलग करके दिखाऊंगा, एकदम सब चीज़ स्टेप बाय स्टेप चलेगी यहाँ पे। वीडियो का लोगो यहाँ पे ऑलरेडी है। सेटिंग्स में जब आपके आपको मैं अपना नेविगेशन का वर्जन दिखा देता हूँ, ठीक। सिस्टम वर्जन मेरा 7.0.5 MD है। याद रखिएगा साहब, ये दोनों वर्जन अलग होते हैं। बार बार रिप्लाई दे के मैं थक चुका हूँ। 7.0.5 अलग चीज़ है, 7.0.5 MD अलग चीज़ है। ये MD जो वर्जन है हमारे जैसे गरीबों के लिए साहब, ठीक। 7.0.5 जो है वो बाद में जो मॉडल आए थे उनमें आया था, ठीक है। तो ये वर्जन आपने ऑलरेडी देख लिया, 7.0.5 MD है मेरा, ठीक है। अभी आपको दिखा देता हूँ। बैलेंस फेड है, बैलेंस फेड में भी चारों स्पीकर मेरे ऑन है, ठीक है। और उसके बाद में डिस्प्ले पे यहाँ पे दिखा देता हूँ, रियर व्यू कैमरा भी मेरा एक्टिवेट है। हालांकि इसको downgrade करेंगे तो रियर व्यू कैमरा वाला ऑप्शन चला जाता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि कैमरा आपका एक्टिवेट नहीं रहेगा, वो एक्टिवेटेड ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया, आपने देख ही लिया ऑलरेडी। एक बार आपको स्वाइप करके भी दिखा देता हूँ। स्वाइप करेंगे उसके बाद में वीडियो का ऑप्शन यहाँ पे एप्लीकेशन वगैरह आ जाती हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करके वीडियो पे ऑप्शन पे जा सकते हैं। और ये सारी चीज़ मैं आपको लाइव ही दिखा रहा हूँ, कुछ इसमें घपलेबाजी नहीं है, ठीक है, कि आप ये सोचें यार इसने करके कुछ और दिखा दिया है, चल लिया यार जल्दी, ठीक। तो ये खुल गया वीडियो वाला ऑप्शन, यहाँ पे वीडियो प्ले हो, हो सकती है आराम से, अगर पेन ड्राइव लगाऊंगा तो वीडियो भी चल जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये सब कुछ देख ही लिया है। अब यहाँ से हम शुरू करेंगे अपनी कार्रवाई आगे की, ठीक है। तो कार्रवाई ये है कि इसको नेविगेशन सिस्टम को ऑफ कर देना, ऑफ करने के बाद में ही अपना जो आगे का काम शुरू होगा, ठीक। तो अभी अपने को सिस्टम ऑफ कर देना है। देखो यहाँ पे अभी भी जो लोगो है वो आ ही रहा है वीडियो का, ठीक है। तो सिस्टम मैं यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ। ऑफ करने के बाद में पेन ड्राइव में मैंने जो फाइल है अपनी लोड कर ली है पहली वाली, जिसमें हम downgrade करेंगे 7.0.5 MD से 4.0.6 में। यहाँ ध्यान से सुन लेना सर, कोई भी फाइल जो मैंने दोनों आपको दे रखी हैं, जैसे अभी फर्स्ट वाली फाइल हम डाउनलोड करके उसके बाद में पेन ड्राइव में जब कॉपी करके पेस्ट करेंगे तब आपको उससे पहले पेन ड्राइव हमेशा अपना फॉर्मेट कर लेना है। फैट 32 डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होती हैं, उसी में आपको फॉर्मेट करना है। पेन ड्राइव में कुछ भी नहीं होना चाहिए आपके में, तब आपको फाइल वो डालनी है वहाँ पे, ठीक है। तब ही आपको ये काम करना है। दोनों स्टेप में आपको ऐसा ही करना है, ऐसा नहीं करना कुछ भी पेन ड्राइव में नहीं होना चाहिए, चाहे आप फर्स्ट स्टेप करो चाहे आप सेकंड स्टेप करो, दोनों स्टेप में आपको पेन ड्राइव बिल्कुल फॉर्मेट करके तब ही इसको यूज़ करना है। तो अभी सिस्टम ऑफ कर दिया मैंने। अभी ऑफ करने के बाद में पेन ड्राइव मेरे को सिंपली यहाँ पे इंसर्ट कर देना है, ठीक। तो इंसर्ट कर दिया मैंने। इंसर्ट करने के बाद में जो जो इंस्ट्रक्शन आएंगे चुपचाप उनको फॉलो करते रहना है।
तो ये सॉफ्टवेयर वर्जन ओरिजिनल मेरा दिखा रहा है 7.0.5 MD, तो ये रिमूव दिखा रहा है 6.0.3 MD, तो ये दोनों सेम ही है, कोई उसमें वो नहीं है। रिमूव चाहे 6.0.3 MD हो आपके सिस्टम में या फिर 7.0.5 MD हो, दोनों के लिए सेम ही फाइल रहेगी। ये दोनों को लेके जाएगा आपके 4.0.6 में, राइट। तो यहाँ पे अपडेट पे मैं क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद में प्रोसेस शुरू हो जाएगा। इतने टाइम पे आपकी गाड़ी की बैटरी बिल्कुल जीरो नहीं होनी चाहिए, आपकी गाड़ी बंद नहीं होनी चाहिए, आपका जो नेविगेशन सिस्टम है ये बंद नहीं होना चाहिए। ये चीज़ का आप बिल्कुल खास ध्यान रखिएगा। और ये फर्स्ट वाली जो फाइल है, ये पहले प्रोसेस हमारा अभी जो कन्वर्ट होगा आपका 7.0.5 MD या फिर 6.0.5 MD से वापस 4.0.6 आने के लिए प्रोसेस है। भले ही आपने वीडियो प्लेयर डाउनलोड किया हो या ना किया हो, नॉर्मली आप डाउनग्रेड कर सकते हैं, कोई इसमें बड़ा इशू नहीं आने वाला है। ये नॉर्मल डाउनग्रेडेशन है, ठीक, सिंपल डाउनग्रेडेशन यहाँ पे हो जाएगी। तो प्रोसेस थोड़ा लंबा है, मैं वीडियो को यहाँ पे पॉज कर देता हूँ, जब तक यहाँ तक पहुँच जाएगी फिर चालू कर दूंगा, नहीं तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। तो ये सिस्टम मेरा अपने आप ऑफ हुआ है और दोबारा जो है लोगो आना शुरू हो चुका है। तो ये सिस्टम ऐसे ही चलने देना है, इसमें कोई छेड़ाछाड़ी नहीं करनी है। अभी भी आपको इंजन ऑफ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, सिंपली जैसा जैसा बोलेगा चुपचाप आराम से पेशेंस रखना है साहब, ठीक है। पेशेंस बहुत ज़रूरी है, ठीक है। कोई कांड हो जाते हैं और हुए भी हैं लोगों के साथ में, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, ठीक है। तो आराम से जैसे हो रहा है होने देना है, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि क्या लैंग्वेज आ रही है क्या नहीं आ रही है, चुपचाप चलना। ये लिखा एक्चुअल में यही है कि सिस्टम बंद नहीं करना आपको, और ना तो ये यूएसबी निकालनी है, और जो मोटर जो है आपकी, मतलब गाड़ी जो है आपकी, वो भी आपको बंद नहीं करनी है, मतलब कुछ भी कांड नहीं करना है बिना मतलब का, चुपचाप इसको चलने देना है। कोई सी भी लैंग्वेज हो, आराम से आप अपना सिस्टम चलने दो, चाहे वो उर्दू लिखी आए, चाहे अरबी लिखी आए, चाहे स्पेनिश लिखी आए, चाहे इटालियन लिखी आए, कोई सी भी लैंग्वेज लिखी आए, बिना मतलब का कांड मत करना, सिंपल इसको चलने देना आराम से, ठीक है। इसलिए मैं डिटेल से समझा रहा हूँ सर, ताकि बाद में फालतू के बिना मतलब के कमेंट्स ना आए, आपके मन में डाउट ना रहे। इसलिए कहता हूँ वीडियो देखा करो तसल्ली से, उसके बाद में ही आप डिसाइड करा करो कि कमेंट करना जरूरी है या नहीं है, राइट। तो ये अभी सारा कंप्लीट होने के बाद में फिर से मेरा सिस्टम बंद हो चुका है। अभी भी मैं वेट करूंगा एक दो मिनट के लिए, ठीक है, कि कहीं यार ऐसा ना हो कि फिर से कोई अपग्रेड चालू हो जाए, ठीक है। तो हालांकि मेरे को पता है कि ठीक है अभी सारा सिस्टम मेरा जो है वो कंप्लीट हो चुका है, तो मैं ऑन करके एक बार देख लेता हूँ, ठीक है। तो जब ऑन करने के बाद में फिर से आपके पास में ऐसी इन्फो आ जाए, ठीक है, कि दोबारा से जो हमने फर्स्ट वाला किया था ना कि 4.0.6 से आपको वापस यहाँ पे जाना है, ये अपडेट का ऑप्शन जैसे ही आ जाए, मतलब कहने का ये है कि आप अभी पेन ड्राइव निकाल सकते हो, अभी आपको अपडेट दबाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, राइट। तो अभी मैं पेन ड्राइव यहाँ से निकाल लेता हूँ चुपचाप, ठीक है, बाहर निकाल लिया मैंने, और आप देखेंगे कि वापस मेरा जो medianav है, ठीक है, वापस 4.0.6 में आ चुका है। मैं आपको सेटिंग में जाके दिखा देता हूँ, ये मेरा सिस्टम वर्जन है, 4.0.6, राइट। और यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूं, जो हमने स्पीकर अनलॉक किए थे वो वैसे के वैसे ही रहने वाले हैं। साउंड में जाके दिखाता हूँ आपको। ये चारों स्पीकर मेरे अनलॉक हैं, यहाँ पे कोई छेड़छाड़ी फालतू की नहीं हुई है, वैसे का वैसा ही है सिस्टम, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हुई है। पर यहाँ पे एक समस्या बता दूं, देखो 7.0.5 MD से हम वापस तो आ चुके हैं, पर वीडियो प्लेयर हमारा अभी भी इसमें है, राइट। वीडियो प्लेयर कैसे हम आपको देखो, यहाँ पे लोगो तो नहीं आ रहा है कोई भी, पर स्वाइप करके दिखाता हूँ आपको। देखो स्वाइप करेंगे तब एप्लीकेशन खुलेगी, ठीक। तो ये वीडियो प्लेयर का ऑप्शन अभी भी यहाँ पे है, मतलब वीडियो प्लेयर अपने को अगर इंस्टॉल uninstall करना है तब अपने को अलग दूसरी वाली जो फाइल है, जो दूसरा ऑप्शन है मैंने आपको दिया है, वो वाला आपको यूज करना पड़ेगा। तो पहला तो प्रोसेस हो गया हमारा 7.0.5 MD से वापस आने का 4.0.6 में, और दूसरा ऑप्शन जो है वो है वीडियो प्लेयर रिमूव करने का। तो वो प्रोसेस आपको सेम वैसे रिपीट करना है। आपको अपनी जो फाइल डाउनलोड करनी है, डाउनलोड करने के बाद में अगर फोल्डर बनता है तो उसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करके पेन ड्राइव फॉर्मेट करना मत भूलना सर, पहले फॉर्मेट 100% करना है कोई भी फाइल कॉपी या पेस्ट करने से पहले। तो सेम पेन ड्राइव आपको फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने के बाद में फिर वहां पे फाइल जो है वो पेस्ट करनी है। पेस्ट करने के बाद में, इजेक्ट करने के बाद में आपका पेन ड्राइव जो है वापस, अभी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ दूसरे वाला प्रोसेस, राइट। तो यहाँ तक तो आपने देखे, देख लिया कि वीडियो प्लेयर हमारा अभी भी यहाँ पे वापस है, मतलब वीडियो प्लेयर अभी गया नहीं है, भले यहाँ पे लोगो नहीं आ रहा है, पर वीडियो प्लेयर हमारा अभी भी इस सिस्टम में है और मेरा वर्जन जो है वो 4.0.6 ही है अभी भी, राइट। तो अभी मैं पेन ड्राइव में फाइल डाउनलोड कर चुका हूं, मतलब पेस्ट कर चुका हूं। तो ये सिस्टम ऑफ हो चुका मेरा, ठीक है। अभी आपको पेन ड्राइव लगा देनी वापस, मतलब वापस मीन्स टू से कि जो नया वाला अपना जो डाउनलोड किया ना फाइल, वो पेस्ट करके यहाँ पे पेन ड्राइव सिंपली घुसा दो, राइट। और जो जो इंस्ट्रक्शन आएगा चुपचाप फॉलो करते रहो, आपके सामने करके दिखा दूंगा। तो यहाँ पे ये है सॉफ्टवेयर वर्जन 4.0.6 है और सॉफ्टवेयर वर्जन जो न्यू वाला है वो एनएनजी कंटेंट है। कंटेंट मीन्स टू से कि आपको uninstall करना है इसको, अन, वीडियो प्लेयर uninstall वाला ये सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दबा देंगे, अपने आप अपडेट चलता रहेगा। गाड़ी अपनी बंद मत करना, देखो गाड़ी मेरी चालू है एकदम फर्स्ट क्लास। आपको एसी ऑन करके भी दिखा देता हूँ अगर आपके मन में डाउट हो तो, ठीक है। तो एसी ऑन या ऑफ हो रहा है आपके सामने में, राइट। तो गाड़ी बंद नहीं करना यार, सीधी सी बात है। मतलब क्या है कि अगर प्रोसेस के बीच में अगर आपका ये medianav बंद हो चुक हो गया, फिर आपका कांड 100% होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अगर बीच में uninstall, अनइंस्टॉलेशन या फिर इंस्टॉलेशन कोई भी अगर इंटरप्ट होता है तब यहाँ पे 100% प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, राइट। तो इसको कंप्लीट होने देते हैं। कंप्लीट होने के बाद में आपको देखो सामने में दिखा रहा हूं कि क्या क्या ऑप्शन आते हैं, क्या क्या नहीं आते, कुछ छुपाया नहीं है मैंने, कोई भी इसमें धांधलीबाजी नहीं है, सामने में ही है जो भी है।
तो ये अभी अपने आप बंद हो चुका है सिस्टम, ठीक। बंद होने के बाद में फिर दोबारा खुलेगा। वेट करना है, मतलब ऐसा नहीं करना आपको कि एकदम से सिस्टम बंद कर दोगे, यहाँ पे पेन ड्राइव निकाल दो कि मेरा हो चुका काम, सब कुछ हो गया। आपको वेट करना है कि पूरा प्रोसेस कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देखो दोबारा अभी मेरा ऐसे खुल गया, ठीक है, नॉर्मली। तो यहाँ पे मैं सेटिंग्स पे जाके देख लेता हूँ एक बार, ठीक। सिस्टम जो है वो वर्जन मेरा कौन सा दिखा रहा है, अभी भी 4.0.6 है, राइट। होम में चला जाता हूँ। अभी मैं पेन ड्राइव जो सेफली निकाल सकता हूँ, पर बेटर है आप इसको बंद करके निकालो, सिस्टम ऑफ करके उसके बाद में निकालो तो बढ़िया रहता है, ठीक है। तो अभी फिर से मैं सिस्टम ऑन करता हूँ, ऑन करके अभी स्वाइप करके आपको दिखाता हूँ कि वीडियो प्लेयर का ऑप्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये देखो स्वाइप कर रहा हूँ मैं, अभी यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। किसी को डाउट हो तो मैं दिखा देता हूँ यार, देखो यहाँ पे लाइन जैसी भी बनी दिख जाएगी आपको कि कोई सोचे ऊपर ऊपर से उंगली घुमा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये वीडियो प्लेयर हमारा uninstall हो चुका है अभी बड़े आराम से, बिल्कुल एकदम देसी तरीके से वापस अपना जो सॉफ्टवेयर वर्जन है वो वापस 4.0.6 में आ चुका है। और साथ में जो आपकी ऑडियो है, चारों स्पीकर अभी वैसे के वैसे हैं, और अगर आप कैमरा कनेक्ट करेंगे तो कैमरा भी आपका लग जाएगा, कोई इसमें इशू नहीं आने वाला है, राइट।
तो यहाँ तक हमारी वीडियो हो चुकी है और मैं फिर आपसे हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा सर, भारत के वीर वेबसाइट पर जाके अगर आप कुछ डोनेशन कर पाए तो वहां पे जाके जरूर कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा, आपको अच्छा लगेगा। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।